Hello Dosto, तो आज हम बात करने वाले हैं 2001 में रिलीज हुई horror sci-fi movie Jason X के बारे में। यह movie Friday the 13 franchise की 10वीं मूवी है और इस मूवी के डायरेक्टर है जेम्स आइजैक और इसमें मुख्य भूमिका में है Lexa Doig, Peter Mensah, Jonathan Potts इत्यादि। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आपको और भी मूवीज के बारे में जानना है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर और भी वीडियो देख सकते हैं। तो अब इसकी कहानी पर बात करते हैं। कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं कि जेसन को संयुक्त राज्य सरकार द्वारा 2008 में पकड़ लिया गया है और क्रिस्टल लेक के रिसर्च फैसिलिटी में बांध कर रखा गया है। अगले 2 वर्षों में जेसन को मारने के कई प्रयास किए गए पर वह सफल रहे, इसलिए वह डॉक्टर वीमर अपने सैनिकों के साथ आए हैं ताकि उसे ले जाकर उसकी घाव भरने की क्षमता पर रिसर्च कर सके। पर वह की वैज्ञानिक रोवन ऐसा करने से मना करती है और उसे क्रायोजेनिक स्टोरेज में रखने का सुझाव देती है। रोवन का रोल इस मूवी में लेक्सा डॉइग ने निभाया है। पर वह जाते ही जेसन छूट जाता है और वह डॉक्टर वीमर और उनके सैनिकों को मार देता है। उसके बाद वह रोवन के पीछे पड़ जाता है तो रोवन बड़ी मुश्किल से क्रायोजेनिक पॉड में उसे बंद कर देती है और बर्फ में जमा देती है, पर उसमें दरार होने की वजह से वह खुद भी जम जाती है। अब अगले सीन में समय हमें 450 साल आगे दिखाया जाता है जब पृथ्वी पूरी तरह से प्रदूषित हो चुकी है और वहाँ कोई भी नहीं रहता। सारी मानवता पृथ्वी 2 नाम के ग्रह पर रहती है। तो अब पृथ्वी 2 से प्रोफेसर लॉ, जिनका रोल जोनाथन पॉट्स ने निभाया है, वो अपने रोबोट के एम फोर्टीन और अपने छात्रों के साथ वहाँ आए हैं। तो उन्हें वहाँ जेसन और रोवन जमे हुए मिलते हैं। फिर वे उन दोनों को लेकर अपने अंतरिक्ष यान में जाते हैं जो पृथ्वी 2 पर जा रहा है। फिर जेसन को यान पर मुर्दाघर में भेज दिया जाता है और रोवन को आधुनिक मशीन के द्वारा फिर से ठीक किया जाता है, तो वह ठीक होकर बाकी सबसे मिलती है। फिर प्रोफेसर लॉ अपने वित्तीय सहायक को जेसन के बारे में बता देते हैं और पैसों के लालच में आकर जेसन को सही सलामत लाने का वादा करते हैं। वही मुर्दाघर में एड्रियन जेसन के शरीर की जांच कर रहे होते हैं तो वहाँ पर स्टोनी और किंसा उसके मदद के लिए आते हैं, पर काम पर ध्यान न देने की वजह से एड्रियन उन्हें बाहर भेज देते हैं। तो वह अपने कमरे में जाकर रोमांटिक होते हैं। फिर मुर्दाघर में जेसन फिर से जीवित हो जाता है और एड्रियन को लिक्विड नाइट्रोजन में डुबोकर मार देता है और वह आके मशीटी के आकार का सर्जिकल टूल ले लेता है और स्टोनी को उनके कमरे में जाकर मार देता है, लेकिन किंसा बचकर भाग जाती है। फिर रोवन प्रोफेसर लॉ को जेसन को मारने के लिए समझाती है पर वो नहीं मानता। फिर उन्हें एड्रियन की लाश मिलती है। फिर सार्जेंट ब्रोंस्की, जिनका रोल पीटर मेंसा ने निभाया है, वो अपनी साथियों को हथियारों के साथ तैयार रहने के लिए कहते हैं। तब तक किंसा भी वहां पहुंच जाती है। वही दूसरी तरफ एजरल और डलास होलोग्राफिक गेम खेल रहे होते हैं।
तब जेसन वहां आकर इजराइल की पीठ तोड़ देता है और डलास का सिर फोड़ देता है। फिर वो आगे जाके क्रूज पर हमला कर देता है, लेकिन तब तक सार्जेंट वो अपने आदमियों के साथ पहुंच जाते हैं और उस पर गोलीबारी करते हैं। फिर जेसन वहां से भागकर सार्जेंट और उनके आदमियों को एक एक करके मार देता है। फिर पायलट लू एक स्पेस स्टेशन पर उतरने की तैयारी करता है, लेकिन जेसन वहां आकर उसे मार देता है। फिर उनका यान उस स्पेस स्टेशन को नष्ट करते हुए आगे बढ़ जाता है। फिर जेसन प्रयोगशाला में आता है जहां सभी लोग चुप कर बैठे हुए थे, लेकिन उसके आते ही सभी वहां से भाग जाते हैं। तो वहां पर जेसन अपनी मशीटी ले लेता है और वहां पर प्रोफेसर लॉ को मार देता है। वही दूसरी तरफ सुनारिल रोबोट के एम फोर्टीन को अपग्रेड करके जेसन से लड़ने के लिए तैयार करता है। फिर क्रच यान को संभालने के लिए पायलट रूम में जाता है तो वहां पर जेसन उसे मार देता है। तो घबराई हुई किंसा जब छोटे यान में बैठकर वहां से भागने की कोशिश करती है, तब वह छोटे यान के विस्फोट में मारी जाती है। उसके बाद जब जेसन रोवन और बाकियों को मारने की कोशिश करता है, तब के एम फोर्टीन आती है और जेसन और उसमें लड़ाई हो जाती है। फिर के एम फोर्टीन जेसन का एक हाथ और एक पैर तोड़ देती है, साथ ही में उसकी दाहिनी पसलियां और सिर का कुछ हिस्सा भी फोड़ देती है। फिर उसका शरीर मेडिकल इक्विपमेंट पर गिर जाता है तो सबको लगता है कि वह मर गया। फिर सभी को सार्जेंट मिल जाते हैं जो जख्मी हालत में वहां पर पड़े हुए थे। फिर वे उन्हें ठीक करते और सारे मिलकर वहां पर विस्फोटक लगा देते ताकि खराब हुए यान के हिस्से को मुख्य हिस्से से अलग कर सके। तभी वह मेडिकल इक्विपमेंट चालू हो जाता है और वह जेसन को फिर से ठीक कर देता है। अब जेसन एक रोबोट साइबोर्ग जैसा बन गया है। फिर वो के एम फोर्टीन के सिर को एक ही मुक्के में उड़ा देता है। फिर सभी वहां से भाग जाते हैं, पर वहां पर वेलेंडर खुद का बलिदान देते हुए वह विस्फोटक फोड़ देता है, लेकिन फिर भी जेसन बच जाता है। फिर जेसन यान में छेद कर देता है जिससे वैक्यूम बन जाता है और उसमें जेनिसा मारी जाती है। तब तक वहां पर एक दूसरा यान उन्हें लेने के लिए पहुंच जाता है, पर वहां का दरवाजा न खुलने के कारण सार्जेंट उसे ठीक करने स्पेस सूट पहनकर बाहर जाते हैं। जेसन का ध्यान भटकाने के लिए सुनारिल लेक का होलोग्राम इमेज बनाता है, लेकिन जल्दी जेसन को इस धोखे का एहसास हो जाता है। तब तक दरवाजा खुल जाता है और रोवन और सुनारिल के एम फोर्टीन का सिर लेकर दूसरी यान में जाते हैं और बच जाते हैं। तभी यान में विस्फोट हो जाता है और सार्जेंट जेसन को लेकर पृथ्वी टू के वातावरण में जाते हैं और जलकर भस्म हो जाते हैं। वही पृथ्वी टू पर एक झील में जेसन का जला हुआ मास्क डूबता दिखता है और मूवी वहीं पर समाप्त हो जाती है। अब मेरे Experience की बात करें तो वह अच्छा था, इसकी कहानी भी अच्छी थी। इसकी कहानी की अच्छी बात यह है कि पिछली मूवी की तरह सेम फॉर्मेट इसमें यूज नहीं किया गया, बल्कि इसमें साइंस फिक्शन ऐड करके कुछ अलग किया गया है। बाकी डायरेक्शन अच्छा है, जेसन के डोमिनेंस और ब्रूटैलिटी को अच्छे से दिखाया गया है। बाकी कलाकार की परफॉर्मेंस भी अच्छे है। तो आखिर में मैं बस इतना ही कहूँगा कि अगर आप भी जेसन और इसके फैन हैं तो आप इस मूवी को एक बार देख सकते हैं। तो अब इस मूवी के अदर डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। इस मूवी का रन टाइम एक घंटा और इकतीस मिनट है।
इसकी I M D B rating 4.4 out of 10 है और इसका रोटन टोमेटो स्कोर 19% है। इसकी बजट की बात करें तो वह था 40 मिलियन डॉलर और इस मूवी ने कमाए थे 17.1 मिलियन डॉलर्स। इसकी पेरेंटल गाइडेंस की बात करें तो इसमें न्यूडिटी दिखाई गई है और वायलेंस की बात करें तो इसमें खून खराबा भी दिखाए गए हैं। इसकी रेटिंग आर रेटेड है तो आप इसे परिवार के साथ नहीं देख सकते। और लैंग्वेज की बात करें तो यह मूवी इंग्लिश के साथ हिंदी में भी अवेलेबल है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने यह मूवी देखी है तो आप अपना Experience कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करके अपना प्यार ज़रूर दिखाइए और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.